ये बताइए, Aarti फर्स्ट इंटरव्यू में बोली थी कि मेरा एक फ्रेंड थी, फ्रेंड उसका जो है कौन सबसे ज़्यादा जिगरी दोस्त जो है उसका कौन थी?
पता नहीं।
आ, अंतिम बार क्या कहिएगा यहाँ के प्रशासन से विष्णुकांत?
मेरा यही निवेदन है कि सबको छुड़ा के लाइए, जैसे ले गए थे वैसे दे ले
हम्म।
जो दोषी है उसे सजा भी मिली।
कोई नहीं दोषी।
हम्म।
सही तरीके से जांच होने चाहिए, जो दोषी, जो जिसको दोषी लग रहा है वो उनको जो है गिरफ्तार करना चाहिए।
क्या मिथिलेश यादव उस रात यहाँ पे मौजूद थे?
कोई नहीं, नहीं।
पवन यादव?
नहीं।
रूबी देवी?
नहीं। रूबी देवी का ही घर है।
अच्छा, रूबी देवी तुम्हारी भाभी हुई।
हाँ।
अच्छा, तुम्हारा एक भतीजा भी है छोटा सा।
हाँ।
अच्छा, कि Aarti का कहना है कि रूबी देवी ने दो बजे रात को बुलाया है।
ये बात कहाँ तक सच्चाई है? रूबी देवी बुलाई थी, सब बात झूठ है।
सब झूठ है।
तो आ, उस Aarti के शादी में आपको पूछा गया था कि नहीं? नहीं पूछा गया था। और लगातार आपके इंटरव्यू में हम सुनने, हम लोगों को सुनने को मिला है कि आप Aarti को रखने के लिए लगातार तैयार हैं और आप एक शर्त भी रख रही हैं। क्या शर्त है, क्या करें Aarti जो आप रखेंगे?
क्या करे, सब करने इनका घर के देते तो Aarti रहते।
फिर से चाहती है कि विष्णुकांत दादी जी चाहती है कि फिर से ये घर खुशहाली भर जाए और ये घर जो है प-, पहले तरह से जो सितारे चमक रहे थे वही चमकना चाहिए। उनके बाद हम Aarti को अपना लेंगे।
हम्म। अच्छा विष्णुकांत, एक जो है कि बड़ा मार्मिक सा प्रश्न है आ, आ, मिथिलेश यादव को लेकर। कई लोगों के नज़र में मिथिलेश यादव को लेकर बड़ी संतावना है कि कई लोगों को लगता है कि वो निर्दोष हैं, कई लोगों को लगता है कि दोषी है। क्या मिथिलेश यादव उस रात यहाँ पे मौजूद थे?
कोई नहीं, नहीं।
पवन यादव?
नहीं।
रूबी देवी?
नहीं। रूबी देवी का ही घर है।
अच्छा, रूबी देवी तुम्हारी भाभी हुई।
हाँ।
अच्छा, तुम्हारा एक भतीजा भी है छोटा सा।
हाँ।
अच्छा, कि Aarti का कहना है कि रूबी देवी ने दो बजे रात को बुलाया है।
ये बात कहाँ तक सच्चाई है? रूबी देवी बुलाई थी, सब बात झूठ है।
सब झूठ है।
देखिए, एक अभी हमारे साथ विष्णुकांत है और उसकी दादी है। ये बच्चा बिना बाप के सहारे, बिना माँ के सहारे, बिना परिवार के सहारे अभी पढ़ने की उम्र है। क्या करेंगे ये, आगे चल के मजदूरी ही करना पड़ेगा ना तुमको। जब ऐसी समस्याएं रहेगी विष्णुकांत तो पढ़ नहीं पाओगे, आगे मजदूरी ही करोगे ना। लोगों के खेतों में जाओगे, कुल्हाड़ी चलाओगे, कुदाल चलाओगे। आखिर इन लोगों की क्या गलती है? इन लोगों को जो सजा मिल रहा है, कम से कम इन लोगों को ऐसा प्रावधान होना चाहिए कि इन लोगों को भी खाने पीने के लिए ध्यान रखना चाहिए सरकार को, क्योंकि जो परिवार असहाय है उनको मदद की ज़रूरत है। क्या गलती है इस बूढ़ी दादी की, जो दादी अभी बैठ के गुहार लगा रही हैं, जिनके मुँह से आवाज़ नहीं निकलता है, वो अपने परिवार को बचाने के लिए गुहार लगा रही हैं। आ, अंतिम बार क्या कहिएगा यहाँ के प्रशासन से विष्णुकांत?
मेरा यही निवेदन है कि सबको छुड़ा के लाइए, जैसे ले गए थे वैसे दे ले।
हम्म।
जो दोषी है उसे सजा भी मिली।
कोई नहीं दोषी।
हम्म।
सही तरीके से जांच होने चाहिए, जो दोषी, जो जिसको दोषी लग रहा है वो उनको जो है गिरफ्तार करना चाहिए।
और पूछेगा पवन भैया?
अब क्या पूछेंगे, अब तो सारा सवाल हो ही गया है।
ठीक है, हाँ पूछिए पूछिए।
एक सवाल था दिमाग में, देखिए उतर रहा है, इसको कोई चढ़ाने दीजिएगा, एडिट हाँ।
सीधे नहीं चढ़ाइएगा, एडिट कीजिएगा।
देखिए ना, बहुत अच्छा सवाल सोच के रखे थे। हाँ ये बताइए, Aarti फर्स्ट इंटरव्यू में बोली थी कि मेरा एक फ्रेंड थी, फ्रेंड उसका जो है कौन सबसे ज़्यादा जिगरी दोस्त जो है उसका कौन थी?
पता नहीं वो कौन थी, हमको क्या पता।
ये पता नहीं है।
नहीं।
हाँ, चलिए चलिए यही तो सवाल था। आप <clears throat> लास्ट कीजिए।
ठीक है विष्णुकांत, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जुड़ने के लिए आपको और आपकी दादी को बहुत बहुत धन्यवाद। आपने जो ये बातें रखी हैं इस पे विचार होंगी। अ, हो सकता है कि कोई उच्च स्तर के पदाधिकारी इस video को देखकर सही तरीके से केस की जांच करवाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
चलिए अभी आप देख रहे थे शतक मोटिव और जो है लाइव कॉन्फ्रेंस यहाँ पे, और बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है।